हेलो माय यूट्यूब फैमिली, स्वागत करती हूँ आपके और अपने यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपको अपनी वीडियो में बताऊंगी।
गिफ्ट में भूलकर भी ना दे ये चीज़ें, पड़ सकती है रिश्तों में दरार। जब हम किसी के प्रति अपना प्यार या सम्मान दिखाते हैं तो सबसे अच्छा तरीका उसे उपहार देना माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि इससे आप अपने प्रेम को तो दिखा ही सकते हैं और रिश्तों को भी मजबूत बना सकते हैं। दरअसल ये आपके अंदर की भावनाएं होती हैं जो उपहार के रूप में सामने आती है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि किसी को गिफ्ट देते या लेते समय भी आपको ज्योतिषी के नियमों का पालन करना चाहिए, जिससे रिश्तों में प्यार बना रहे। ऐसी कुछ चीज़ें हैं जो आपको भूलकर भी किसी को उपहार में नहीं देनी चाहिए, नहीं तो ये आपके जीवन में कटुता ला सकते हैं। आइए जानें कि आपको ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो किसी को गिफ्ट में नहीं देनी चाहिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। प्रत्येक हिंदू घर में उनके पूजा कक्ष में भगवान की अलग-अलग छवियां मौजूद होती है। जब आप किसी को उपहार में कुछ दे रहे हो तो भगवान की मूर्तियां देने से बचना चाहिए। दरअसल ऐसा हमेशा ज़रूरी नहीं है कि आप जिसे गिफ्ट में भगवान की छवि दे रहे हैं वो उसका अच्छी तरह से ध्यान रखे। ऐसा उपहार आप उसे ही दे जो सही मायने में इसकी देख रेख कर सके। महाभारत महाभारत भले ही एक पौराणिक पुस्तक क्यों ना हो, लेकिन इसे किसी को भी उपहार में देने से बचना चाहिए। दरअसल यदि हम इसके सार की बात करें तो यह सिर्फ एक ऐसा ग्रंथ है जिसमें एक प्राचीन युद्ध का वर्णन है। यदि आप ये ग्रंथ किसी को भी उपहार में देते हैं तो ये आपके उस व्यक्ति के आपसी रिश्तों में दरार का कारण बन सकती है। अक्सर लोग गिफ्ट में कोई पानी का सामान जैसे डेकोरेटिव आइटम गिफ्ट में देते हैं। इसमें एक्वेरियम, वाटर फाउंटेन या अन्य चीज़ें शामिल है। लेकिन ज्योतिषी की माने तो आपको पानी से जुड़ी कोई वस्तु उपहार में नहीं देनी चाहिए। ऐसा माना जाता है कि पानी के साथ आपका भाग्य भी किसी दूसरे के पास चला जाता है। कई लोग उपहार में धार वाली नुकीली चीज़ें जैसे कि चाकू, कटलरी, कैंची आदि देते हैं, लेकिन आपको ध्यान रखना चाहिए कि किसी को भी ऐसे उपहार देने से बचें। ये आपके रिश्तों में दूरी का कारण बन सकते हैं। अक्सर आपने लोगों को किसी दूसरे को रुमाल गिफ्ट में देते हुए देखा होगा, लेकिन ज्योतिषी की माने तो इस तरह का कोई भी उपहार आपके रिश्ते में खटास पैदा कर सकता है। ये एक ऐसा गिफ्ट माना जाता है जो इसे पाने वाले के मन में निराशावाद की भावना पैदा कर सकता है। अक्सर लोग गिफ्ट के रूप में जूते या चप्पल देते हैं, लेकिन ज्योतिषी की माने तो ऐसा गिफ्ट देना आपके रिश्तों के लिए अच्छा नहीं माना जाता है। यूँ कहा जाए कि इस गिफ्ट में आपका रिश्ता टूटने की कगार पे आ सकता है, इसलिए इस तरह के गिफ्ट को आपको देने से बचना चाहिए। पर्स या मनी बैग। पर्स या मनी बैग भी आपको किसी को उपहार में नहीं देना चाहिए। दरअसल हम पर्स में पैसे रखते हैं और यदि किसी को ये उपहार स्वरूप देते हैं तो हमारी आर्थिक स्थिति खराब हो सकती है। ये इस बात का प्रतीक है कि हम अपनी सकारात्मक वित्तीय ऊर्जा किसी दूसरे को भेज रहे हैं। लोग कई बार अपने प्रियजनों को उपहार में काले कपड़े भी देते हैं। दरअसल ये जीवन में नकारात्मक का संकेत देते हैं। अगर आप किसी शुभ अवसर पर किसी को कपड़े उपहार में दे रहे हैं तो काले रंग का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। काला रंग भले ही दिखने में अच्छा लगे, लेकिन इसे ज्योतिषी में शुभता का प्रतीक नहीं माना जाता है। पेन। पेन भी किसी को गिफ्ट में नहीं करना चाहिए। इससे लेने और देने वाले पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। अगर आप अपने काम से जुड़ी कोई वस्तु उपहार में देते हैं तो आपके अपने व्यापार में नुकसान झेलना पड़ सकता है।